दोस्तों स्वागत है आप लोगों का एक बार फिर से आपके अपने YouTube tech channel public postman में, और मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट ATUL KUMAR। जैसा कि दोस्तों आप लोग जानते हैं कि आज की डेट में दोस्तों बैंकिंग से जुड़े जितने भी एप्लीकेशन आई हैं उसको हम यूज़ करते हैं, डिजिटल पेमेंट यूज़ करते हैं, ऑनलाइन ट्रांसफ़र करते हैं, एटीएम कार्ड यूज़ करते हैं। और अक्सर आप लोगों ने ये भी यूज़ न्यूज़ सुनी होगी इसके साथ साथ कि इन सब के से जुड़ी फ्रॉड भी हो रहे हैं, बहुत सारे फ्रॉड हो रहे हैं। किसी के एटीएम से पैसा निकाल लिया जाता है, किसी का ऑनलाइन फ्रॉड कर दिया जाता है, पैसे ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। तो दोस्तों इसी से जुड़ी जो है आज का वीडियो है। मेन आज का टॉपिक है दोस्तों एटीएम कार्ड से जुड़ा हुआ कि दोस्तों समय समय पर अपने एटीएम कार्ड का जो है आपको पिन जो है बदलते रहना चाहिए। तो आज की वीडियो में मैं ऐसा जो है आपके लिए सॉल्यूशन लाया हूँ कि आपको एटीएम जाने की ज़रूरत नहीं है, आप घर बैठे जो है अपना एटीएम का पिन चेंज कर सकते हैं। किसी कस्टमर केयर से बात करने की ज़रूरत नहीं है, मोबाइल से ही कर सकते हैं। कोई मैसेज नहीं करना है, कुछ नहीं करना है, बस आपके पास स्मार्टफोन होना चाहिए और एप्लीकेशन होना चाहिए। मैं बात कर रहा हूँ RBL bank की। सो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। और वीडियो शुरू करने से पहले छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, चैनल पे पहली बार आए हो तो यार और लाल बटन दबा के सब्सक्राइब करके घंटी दबा लें और साथ में हमारे सोशल मीडिया पेज को लाइक और फॉलो करें, जैसे कि हमारे इंस्टाग्राम पेज और फॉलो और Facebook पेज को फॉलो करें। लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया हुआ है दोनों का, तो फटाफट जाइए, लाइक और फॉलो कीजिए, सपोर्ट कीजिए, ताकि ऐसे ही आप लोगों के लिए मैं काम की वीडियोस बनाता रहूं और आप तक पहुंचाता रहूं। तो चलिए एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। अगर आप आरबीएल के कस्टमर हैं तभी आप वीडियो को देखिएगा, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आरबीएल के बारे में ही बता रहा हूँ। तो ये दोस्तों आरबीएल का मोबाइल बैंकिंग का जो है होम इंटरफेस है। लॉगिन टू मोबाइल बैंकिंग करेंगे, यहाँ से <clears throat> एम पिन या फिर टच स्क्रीन से भी आप कर सकते हैं। तो मैं टच से कर लेता हूँ, यानी कि मेरा फिंगरप्रिंट इसमें जो है इनेबल है। पीछे कई भाइयों ने कमेंट किया था, अरे भाई साहब आप तो सारा इन्फॉर्मेशन दिखा देते हो वीडियो में। तो मैंने कहा दोस्त भाई वैसे ही मेरे सारे अकाउंट में जो है ज़ीरो बैलेंस रहता है, जैसे कि अभी भी देख सकते हैं भाइयों, ATUL KUMAR साहब के अकाउंट में ज़ीरो बैलेंस है RBL bank के अकाउंट में। क्योंकि अब वीडियो बनाना है तो दोस्तों दो तीन अकाउंट है मेरे पास, लेकिन मैं इसको यूज़ नहीं कर रहा हूँ प्रॉपर अब, क्योंकि इसके वीडियो बनानी होती है। अगर मैं सारी चीज़ें दिखाऊंगा तो मेरे साथ ही फ्रॉड हो गया तो मैं क्या करूँगा फिर दोस्तों।
तो ये तो दोस्तों <clears throat> आ गए हम मोबाइल बैंकिंग में। अब क्या करना है, एटीएम कार्ड का हमें पिन चेंज करने के लिए यहाँ पर मैनेज योर कार्ड में जाएंगे हम। मैनेज योर कार्ड में जाएंगे तो यहाँ पर देखिए कि आपका जो है यहाँ डेबिट कार्ड लोड ले रहा है। अभी डेबिट कार्ड यहाँ पर आपका शो करेगा और मेरा एक्सपायर भी होने वाला है, वैलिड थ्रू पाँचवें महीने 2022 में, यानी कि पाँच मतलब मई में, मई 2022 में ये एक्सपायर हो जाएगा। और यहाँ पे दे वेरीफाई कर लीजिए, ATUL KUMAR नाम मेरा यहाँ पर लिखा भी हुआ है, मास्टर कार्ड की सर्विस है, सारी चीज़ें यहाँ पर, कार्ड नंबर है, चाहो तो ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अकाउंट मेरा वैसे भी ज़ीरो ही रहता है। तो दोस्तों अब यहाँ पर आपका जो है कई सारे ऑप्शन मिलते हैं, एक ब्लॉक अनब्लॉक, ट्रांजैक्शन हिस्ट्री आप देख सकते हो अपने कार्ड की, security settings, upgrade your debit card, ये तो हो गए चार मेन मेन ऑप्शंस। इसी के साथ आपको यहाँ पर मिल रहा है देखिए चेंज पिन, ये आपका अकाउंट है, ये चेंज पिन का ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। तो हम आज का वीडियो इसी मुद्दे पे है, टॉपिक पर है कि एटीएम कार्ड का पिन हमें कैसे बदलना है बिना एटीएम जाए, बिना किसी को फ़ोन किए। तो चेंज पिन <clears throat> पे क्लिक करेंगे, आपका यहाँ जो ऑटोमेटिक कार्ड नंबर आ जाएगा। यहाँ पर ये तीन डिटेल आपको फिल करना है, ठीक है दोस्तों। तो इसमें एक्सपायरी डेट और नया पिन और कंफर्म पिन, बस। तो यहाँ पर एक्सपायरी डेट आप डाल दीजिए, जैसा कि मेरा तो ऑटोमेटिक आ रहा था पाँच बाईस एक्सपायरी डेट, ठीक है। नया पिन डाल लो जो आपको बनाना हो, पुराना भूल जाओ, अब नया बना लो जो भी आपको बनाना है। <clears throat> तो नया ऐसा कुछ बनाइए जो आपको याद रहे, ठीक है। और सेम नंबर मत बनाना, जैसे कि वन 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 बना देते हैं कई लोग, टू टू बना दिया, ज़ीरो बना दिया, तो सेम नहीं बनाना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर हम बनाएंगे, हमने बना दिया, ठीक है। ये हमने दोनों सेम डाल दिए इसके अंदर, सारी इन्फॉर्मेशन फिल हो गई, ओके, ठीक है। सबमिट कर देंगे, नीचे सबमिट पे क्लिक करेंगे तो ये दोस्तों आधा काम हो गया। आधा काम अब होगा, ओटीपी गया और ओटीपी ऑटोमेटिक फिल भी हो गया यहाँ पर, देखिए ऑटोमेटिक, ठीक है। इतना टाइम मिलता है आप लोगों को, एक्सपायर हो जाएगा ओटीपी नहीं तो। अब वेरीफाई कर दो सिंपल, ठीक है भाई। वेरीफाई करोगे आपका सक्सेसफुल atm pin change, कोई झंझट नहीं हुआ, दो मिनट का काम है। वीडियो हालांकि थोड़ी सी बड़ी हो गई होगी, माफ़ी चाहूँगा, लेकिन मैं डिटेल में बताना चाहता हूँ दोस्तों आप लोगों को। मेरी बस यही जो है इच्छा रहती है कि कोई वीडियो अगर बना रहा हूँ, किसी को इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, तो ना वो गलत होनी चाहिए ना वो फेक होनी चाहिए।
दो तो काम की वीडियो बनाओ, नहीं तो वीडियो मत बनाओ। तो यहाँ दोस्तों हमने सबमिट कर दिया, ये थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा, चेंज हो जाएगा आपका <clears throat> क्योंकि वेरीफाई आपका हो चुका है ओटीपी से, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। कभी-कभी हो जाता है सर्वर के कारण जो है कभी-कभी डिले हो सकता है, बट आपका जो है सक्सेसफुली सबमिट हो गया है, वो काम हो जाएगा आपका। सो थोड़ी देर अगर वेट हम कर लेते हैं यहाँ पर तो यहाँ ये दिखा भी देगा कि आपका जो है पिन सक्सेसफुली चेंज हो गया है। सो डियर फ्रेंड्स, यहाँ देख लीजिए card pin generated successfully. Patience रखना होता है दोस्तों, किसी भी काम में अगर आपके पास पेशेंस है सारा काम हो जाएगा। मैसेज भी रिसीव हो गया, ओके हम इसको कर देते हैं। ठीक है भाई, चेंज कर दिया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। इसको मैं क्लोज़ करता हूँ यहाँ से ऐप को, ठीक है। मैसेज आपको दिखा देता हूँ मैं ले चल के, जो मैसेज मुझे अभी आरबीएल की तरफ से रिसीव हुआ है कन्फर्मेशन। तो यहाँ आप देख लीजिए, तो यहाँ आप देख लीजिए ये लिखा हुआ आ गया है, ठीक है। Dear customer, pin request for your card number ending with ये has been processed successfully, kind regards RBL bank, RBL bank, ठीक है। आप ये मत समझ लेना डिक्लाइन हो गया, ये डिक्लाइन का ये मैसेज वो नहीं है जो आप समझ रहे हैं, ठीक है। तो हमने कोई पेमेंट नहीं करी है जो यहाँ पर हमें पेमेंट इसीलिए वो शो कर रहा है। मैसेज आप पढ़िए, मैसेज के अंदर जो यहाँ पर शो कर रहा है वो देख लीजिए, वहाँ पे आपको एप्लीकेशन में दिख गया था, ठीक है। तो इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है, वो प्रोसेस में डाला है इसीलिए वो मैसेज तो अब बैंक यही देगा ना कि आपका वो कोई ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल नहीं हुआ, क्योंकि हमने कोई ट्रांजैक्शन तो करा ही नहीं है। सो दोस्तों ये तो हो गया कंप्लीट हमारा पिन चेंज। आई होप आपको जो है वीडियो हेल्पफुल लगी होगी, कोई हेल्प मिली है, नॉलेज मिली है, इन्फॉर्मेशन मिली है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए फटाफट से, और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी दबाइए ऐसे ही काम की वीडियोज़ को देख, देखते रहने के लिए। और हमारे social media handles Facebook page, Instagram page को फॉलो कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको, फटाफट से जाकर लाइक और फॉलो कीजिए। और तो मैं आपके लिए ऐसे ही जो है काम की वीडियोस बनाता रहूँगा इन फ्यूचर में, और आप लोगों का प्यार सपोर्ट मिलता रहेगा ऐसे ही। सो मिलते हैं दोस्तों फिर इसी तरह के नॉलेज, नॉलेजेबल वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए good bye and take care.